देखिए क्वेश्चन नंबर 12 है हमारे सामने। At a particular time of a day a 7 metre high flagstaff casts a shadow which is 8.2 metre long. What is the height of the building which cast a shadow 20.5 metres in length at the same moment? ये कह रहा है कि किसी खास समय पर किसी दिन में जब 7 मीटर का फ्लैग स्टफ है, मतलब एक झंडा, तो वो कितना शेडो कास्ट करता है, इतनी लंबी। कह रहा है तो बिल्डिंग की हाइट क्या होगी अगर वो इतनी शेडो को कास्ट करती है। तो आप ये दोनों के दोनों जो है ना, ये डायरेक्ट वेरिएशन के क्वेश्चन है, तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए आपसे कहा कि 7 मीटर जब फ्लैग स्टफ है तो इतने मीटर लॉन्ग देता है, बात क्लियर है। जब 7 मीटर हाई है तो शेडो इतनी है, तो यहाँ पर हाइट और शेडो की बात चल रही है, तो इसमें भी हाइट और शेडो की बात चलेगी। तो आप देखिए क्या, क्या करें, पहले निकालें height of the flagstaff to cast a shadow of 8.2 metre कितना है, 7 मीटर। पहले ये रिलेशन लिख लें, कैसे लिखें, height of flagstaff to cast a shadow of 8.2 metre कितनी है, 7 मीटर है। क्लियर है। तो आप यहां से क्या निकालें, 1 मीटर की शेडो कितनी होगी, तो आप कहेंगे height of flagstaff to cast a shadow of 1 metre, 1 metre का निकालो तो क्या कहोगे, 7 अपॉन 8.2 मीटर, है ना। तो हाइट क्या है, जब 1 मीटर शेडो है तो, तो ये है, तो आप कितने का निकालोगे अब, 20.5 मीटर्स का निकालोगे। तो आप कहोगे height of flagstaff to cast a shadow of 20.5 metre, इतने की निकालनी है ना। तो 1 मीटर क्योंकि आपको पता है 1 मीटर की शेडो ये है और 20.5 की निकालनी है, तो बोथ साइड हमने 20.5 से मल्टीप्लाई कर दिया, इतना मीटर आंसर है। चलिए कट करते हैं इससे, तो यह रिमूव हो गया डेसिमल से डेसिमल, क्लियर है। चलिए <clears throat> देखिए मैं इसको 241 से रिमूव कर रहा हूँ, मुझे पता है कि ये 82 41 की टेबल में आता है और ये भी आता है। तो देखिए 41 की टेबल से रिमूव करते हैं तो 41 टू ज़ा 82 और 41 फाइव ज़ा 205 होता है, ठीक है। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और अपॉन टू डिवाइड करके देखें इसको। थर्टी फाइव को किससे? टू से डिवाइड करें तो टू वन ज़ा टू, वन रिमाइंडर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर वन, डेसिमल जीरो, टू फाइव ज़ा टेन। तो हमारा आंसर क्या आ गया है? सेवनटीन पॉइंट फाइव मीटर। तो बेटा इतनी शेडो कास्ट करेगा वो, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर।